जैसा कि दोस्तों हम सभी लोग देख रहे थे एएलपी टेक्नीशियन के लिए साइंस के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के बारे में देख रहे थे, जो कि आपके अपने यूट्यूब चैनल Govt.Iti में आप सभी का स्वागत है। यह क्वेश्चन जो है साइंस के चल रहे थे, हम लोगों ने साठ क्वेश्चन तक देखा था। एक क्वेश्चन रिकवर करेंगे, उसके बाद फिर नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। क्वेश्चन है हमारा, दाब का एसआई मात्रक क्या है? क्वेश्चन है हमारा, दाब का एसआई मात्रक क्या है? ऑप्शन है न्यूटन प्रति मीटर, ऑप्शन बी है newton metre, newton metre, option C है पास्कल, ऑप्शन डी है न्यूटन। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C pascal. Pascal जो है दाब का एसआई मात्रक है। C is right answer. Next question देखते हैं, हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन निम्न निम्नलिखित में से कौन समय की इकाई नहीं है? क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन समय की इकाई नहीं है? ऑप्शन है ए प्रकाश वर्ष, ऑप्शन बी है नैनो सेकेंड, ऑप्शन सी है माइक्रो सेकेंड, ऑप्शन सी है डी है सेकेंड। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए प्रकाश वर्ष। प्रकाश वर्ष जो है समय की इकाई नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हमारा अगला क्वेश्चन है, त्वरण का एसआई इकाई क्या है? क्वेश्चन है, त्वरण का एसआई इकाई क्या है? ऑप्शन है ए न्यूटन मीटर, मीटर प्रति न्यूट मीटर सेकेंड, ऑप्शन बी है metre second power minus one, option C है metre second power minus two, option D है किलोग्राम मीटर पर मीटर सेकेंड पावर माइनस वन। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C metre second power minus two. त्वरण का एसआई इकाई है जो है metre second power minus two. C is right answer. Next question देखते हैं, हमारा अगला क्वेश्चन है, एक नैनोमीटर बराबर होता है, एक नैनोमीटर बराबर होता है एक बटे दस घाते माइनस आठ मीटर, ऑप्शन है, ऑप्शन है एक बटे दस घाते माइनस नौ मीटर, ऑप्शन सी है एक बटे दस घाते आठ मीटर, ऑप्शन डी है एक बटे दस घाते नौ मीटर। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी एक बटे दस घाते नौ मीटर। एक नैनोमीटर बराबर होता है एक बटे दस घाते नौ मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हमारा अगला क्वेश्चन है, किसी हवाई जहाज की ऊंचाई मापने के लिए प्रयुक्त उपकरण है। क्वेश्चन है, किसी हवाई जहाज की ऊंचाई मापने के लिए प्रयुक्त उपकरण है। ऑप्शन है अल्टीमीटर, ऑप्शन है एनीमोमीटर, ऑप्शन सी है ऑक्सीमीटर, ऑप्शन डी है बैरोमीटर।
ऑप्शन डी है बैरोमीटर। जो है हवाई जहाज की ऊंचाई मापने के लिए जो है हम अल्टीमीटर का प्रयोग करते हैं। इसका option A is right answer हो जाएगा, अल्टीमीटर का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हमारा अगला क्वेश्चन है, रिक्टर पैमाने के बारे में निम्नलिखित में से क्या गलत है? क्वेश्चन है, रिक्टर पैमाने के बारे में निम्नलिखित में से क्या गलत है? ऑप्शन है, इसे 1935 में चार्ल्स रिक्टर और गुड गुडन बगे द्वारा विकसित किया गया था। नेक्स्ट ऑप्शन है, यह लघुगणकीय पैमाना है। नेक्स्ट है, इसे भूकंप का उपयोग भूकंप मापी के उपयोग द्वारा नापा जा सकता है। ऑप्शन डी है, रिक्टर पैमाने पर आठ नौ की तीव्र आठ या नौ की तीव्रता का अर्थ हल्का भूकंप, हल्का भूकंप। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, रिक्टर पैमाने पर आठ नौ की तीव्रता का अर्थ है हल्का भूकंप। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हमारा अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन है एक पिकोमीटर किसके बराबर होता है? क्वेश्चन है एक पिकोमीटर किसके बराबर होता है? ऑप्शन है दस घाते ग्यारह मीटर, ऑप्शन बी है दस घाते बारह मीटर, ऑप्शन सी है दस घाते माइनस बारह मीटर, ऑप्शन डी है दस घाते माइनस ग्यारह मीटर। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, दस घाते माइनस बारह मीटर होता है। एक पिकोमीटर किसके बराबर होता है? दस घाते माइनस बारह मीटर के बराबर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हमारा अगला क्वेश्चन है, दृढ़ता गुणांक का मात्रक है। क्वेश्चन है, दृढ़ता गुणांक का मात्रक है। ऑप्शन है न्यूटन प्रति मीटर, ऑप्शन बी है न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर, ऑप्शन सी है न्यूटन प्रति मीटर क्यूब, ऑप्शन डी है न्यूटन प्रति मीटर पावर फोर। इसका राइट आंसर हो जाएगा दृढ़ता का गुणांक का दृढ़ता गुणांक का मात्रक जो है न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर है। दृढ़ता गुणांक का मात्रक जो है न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। हमारा अगला क्वेश्चन है, किसी चाल की अंतरराष्ट्रीय, अगला क्वेश्चन है हमारा, किसी चाल की अंतरराष्ट्रीय एसआई इकाई है। क्वेश्चन है, किसी चाल की अंतरराष्ट्रीय एसआई इकाई है। ऑप्शन है मीटर प्रति सेकंड, ऑप्शन बी है किलोमीटर प्रति घंटा, ऑप्शन सी है मिनट मीटर प्रति मिनट, ऑप्शन डी है किलोमीटर प्रति सेकंड। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए मीटर प्रति सेकंड। किसी चाल की अंतरराष्ट्रीय एसआई इकाई होती जो है मीटर प्रति सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हमारा अगला क्वेश्चन है, डैश पृथ्वी से लेकर सूर्य तक की अनुमा अनुमानित दूरी की लंबाई की यूनिट है। क्वेश्चन है डैश पृथ्वी से लेकर सूर्य तक की अनुमानित दूरी की लंबाई की यूनिट है। ऑप्शन है A light years, option B है एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट, ऑप्शन सी है केल्विन, ऑप्शन डी है जूल। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B astronomical unit. B is right answer. Next question देखते हैं, हमारा अगला क्वेश्चन है, दी गई भौतिक राशियों में से क्या सापेक्षिक राशि नहीं है? सापेक्ष राशि नहीं है। क्वेश्चन है, दी गई भौतिक राशियों में से क्या सापेक्ष राशि नहीं है? ऑप्शन है ए समय, ऑप्शन बी है त्वरण, ऑप्शन ऑप्शन सी है वेग, ऑप्शन डी है दूरी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए समय। समय जो है सापेक्षिक राशि नहीं है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए समय। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हमारा अगला क्वेश्चन है, एमकेएस प्रणाली में बल का एकक है। क्वेश्चन है एमकेएस प्रणाली में बल का एकक है। ऑप्शन है जूल, ऑप्शन बी है न्यूटन, ऑप्शन सी है किलोग्राम, ऑप्शन डी है न्यूटन मीटर। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B newton. MKS प्रणाली में बल का एकक जो है न्यूटन होता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B. Next question देखते हैं, हमारा अगला क्वेश्चन है, अदिश राशि अदिश एक प्रमा प्रमात्रा है जिसमें जिसमें परिणाम होता है लेकिन क्या नहीं होता है। क्वेश्चन है, अदिश एक प्रमात्रा है जिसमें परिणाम होता है लेकिन क्या नहीं होता है। ऑप्शन है ए इकाई, ऑप्शन बी है द्रव्यमान, ऑप्शन सी है दिशा, ऑप्शन डी है उपरोक्त सभी, ऑप्शन ई है उपयुक्त में से कोई नहीं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी दिशा जो है नहीं होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में सही का मिलान कीजिए। क्वेश्चन है निम्नलिखित में से निम्नलिखित का सही मिलान कीजिए। मिलान करना है इसका। वाट जो है न्यूटन मीटर प्रति सेकंड से मिलान करेगा। किलोवाट जो है किलोवाट वाट बराबर जो होता है एक हज़ार वाट और क्या कहते हैं किलो किलोवाट घंटा बराबर होता है three point six into ten की पावर सिक्स जूल। एक हार्स पावर बराबर होता है सात सौ छियालीस वाट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हमारा अगला क्वेश्चन है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हमारा अगला क्वेश्चन है, संवेग की इकाई क्या है? क्वेश्चन है संवेग की इकाई क्या है? ऑप्शन है किलोग्राम मीटर सेकंड पावर दो। नेक्स्ट ऑप्शन है kilogram metre second power minus one. Option C है kilogram metre second, option D है kilogram metre second power minus दो। संवेग की इकाई क्या है? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B kilogram metre second power minus one. B is right answer, संवेग की इकाई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हमारा अगला क्वेश्चन है, एक किलोवाट घंटा बराबर होता है। क्वेश्चन है एक किलोवाट घंटा बराबर होता है। ऑप्शन है three point six into ten the power five joule. आप नेक्स्ट ऑप्शन है थ्री पॉइंट सिक्स इंटू टेन की power minus six joule. Option C है थ्री पॉइंट सिक्स इंटू टेन की power six joule. Option D है थ्री पॉइंट सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस फाइव जूल। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C three point six into ten की पावर सिक्स जूल जो है एक किलोवाट बराबर घंटा, एक किलोवाट घंटा बराबर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हमारा अगला क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक बार बराबर होता है। क्वेश्चन है एक बार बराबर होता है। ऑप्शन है दस घाते माइनस पाँच पास्कल, ऑप्शन बी है दस घाते सात पास्कल, ऑप्शन सी है दस घाते पाँच पास्कल, ऑप्शन डी है दस घाते चार पास्कल। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी दस घाते फाइव पास्कल। एक बार बराबर होता है दस घाते five pascal. C is right answer. Next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है सदिश राशि है। क्वेश्चन है सदिश राशि है। ऑप्शन है दाब, ऑप्शन बी है कोणीय वेग, ऑप्शन सी है धारा, ऑप्शन डी है शक्ति। सदिश राशि है कोणीय वेग जो है सदिश राशि है। B is right answer. Next question देखते हैं, हमारा अगला क्वेश्चन है विभवांतर की एसआई इकाई है। क्वेश्चन है विभवांतर की एसआई इकाई है। ऑप्शन है ए कूलाम, ऑप्शन बी है जूल, ऑप्शन सी है वोल्ट, ऑप्शन डी है वाट। विभवांतर की एसआई इकाई जो है वोल्ट होती है। सी इज राइट आंसर. विभवांतर की एसआई इकाई जो है वोल्ट होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हमारा अगला क्वेश्चन है एक कूलाम बराबर होता है। क्वेश्चन है एक कूलाम बराबर होता है। ऑप्शन है एक वोल्ट, ऑप्शन है एक एम्पियर, ऑप्शन सी है एक ओम, ऑप्शन है एक वाट। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी एक ampere. B is right answer. Next question देखते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, एक न्यूटन मीटर इस न्यूटन मीटर पावर दो किलोग्राम पावर माइनस दो की इकाई क्या है? क्वेश्चन है, न्यूटन मीटर पावर दो kilogram metre power minus kilogram minus दो की पावर दो की इकाई क्या है? ऑप्शन है दाब, ऑप्शन है संवेग, ऑप्शन सी है गुरुत्वाकर्षण के कारण हुआ त्वरण, नेक्स्ट ऑप्शन है गुरुत्वाकर्षण के सार्वभौमिक नियतांक। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी गुरुत्वाकर्षण के सार्वभौमिक नियतांक। D is right answer. अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। इसी तरीके के लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए धन्यवाद।